क्या 2019 का चुनाव धोखा था? क्या 2019 में पूर्ण बहुमत के साथ भाजपा की जीत असल में एक झूठ है? 2019 में 100 प्रतिशत वीवीपैट का इस्तेमाल हुआ था और बाद में उनमें से साढ़े छह लाख वीवीपैट खराब पाए गए। ये खुलासा मैं नहीं दोस्तों, इलेक्शन कमिश्नर, पूर्व इलेक्शन कमिश्नर मिस्टर कुरैशी ने किया है, जिसके बाद अब विपक्ष ने ईवीएम और वीवीपैट को लेकर के सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का मन बना लिया। 2019 में ईवीएम नहीं वीवीपैट में जो घोटाला हुआ, आज उसका खुलासा जो है हो गया है और सुप्रीम कोर्ट भी इस पर बहुत जल्द फैसला सुनाने वाला है, क्योंकि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंचने वाला है। तो पूरा मामला।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल के बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं, क्योंकि ये आपका भाई हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि आप लोगों को हर जगह की खबर, सारी दुनिया की खबर वक्तन वक्तन पहुंच सके और आप लोग सारी दुनिया की ख़बरों को अपनी तरफ मुतवज्जे हो और सारी इल्म रख सके। बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये हमारे देश की ही खबर है। जो इस वक्त जो सरकार चल रही है वो फेक सरकार है, वो एक फेकू सरकार है और फेक सरकार है, ये साबित हो गया। उसकी वजह मैं आप लोगों को बता दूं, जो रखा मैंने आप लोगों को 48 सेकंड का, उसमें खुलासा हो गया है, क्योंकि ये ELECTION COMMISSION का वही आदमी है जो अभी इसको बाहर कर देने की वजह से न्यू ELECTION COMMISSION में जो 2024 में होने वाले हैं, इसको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। इसलिए ये गर्म होकर सारे चीज़ें पर्दे फाश कर दिया और ये भी कह दिया है मेरे साथ के लोग ने अपने ज़मीर का सौदा किया लेकिन मैंने नहीं किया था, इसलिए बता दे रहा हूँ। अगर से बाबा ज़मीर का सौदा नहीं किया था तो वो बता दे रहा। अब बता रहा जब इलेक्शन 2024 का सर पे है, बचे हुए जो है सो एक साल के अंदर का टाइम है और बता रहा है एक फेक सरकार है, एक झूठी सरकार है। ये तो जितने जो सीट लेके आई, इतना जो बताया सब ये ईवीएम के पैड्स का कमाल है, क्योंकि जिस तरीके से काम करे हैं ये लोग, इसमें दो सौ अट्ठानवे ऐसे सीट है, ये लोग बैठ के सेटिंग करे हैं उसकी, जबकि तीन सौ चिल्लर सीटों से ये लोग जीत हासिल करे हैं, जो आप लोगों को अच्छी पत, अच्छी तरह पता है। अब ये साबित ये हो चुका है दो सौ अट्ठानवे सीट तो इनके ऐसे सेटिंग में मिले हैं, यानी ये एक फेक सरकार है, एक झूठी सरकार है, ये साबित हो गया। लेकिन अब हमको ये साबित हो जाने के बावजूद वही खाबिस रहेंगे हमारे ऊपर जो चार साल से खाबिस थे। जिस तरह चार साल से हमारे ऊपर ज्यादती हुई, हमारे ऊपर जुल्म है, ये सारे चीजें आपने अच्छी तरह देखे भी है और तुम्हारे अपने साथ हुए हैं, तो आप लोग बेहतर जानते हैं और अच्छी तरह जानते हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये देखिए कितनी धंधली हुई है, कितना भ्रष्टाचार हुआ है, कितना ये लोग क्या काम, क्योंकि इनको खुद पता था कि ये चीज ऐसी हो रही है, इसीलिए इन चीजों को लेकर विपक्ष के आने अपोजिशन पार्टियां सारे सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला किया, क्योंकि इनके पास अब चश्मदीद गवाह भी है, जबकि वो गवाह वो है जो खुद ELECTION COMMISSION के टाइम पे वो मेंबर भी था और वहां पे ड्यूटी पे भी था। अब भला इसको भी खैर धुतकार तो लगेगी, क्योंकि तू अब इतने टाइम के बाद ये बात बोल रहा है और बगैर कोई लिए के कुछ लिए के कि अब मुंह नहीं खोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता, तेरे को बराबर मिला है इसलिए तूने देर किया, ये तो हम भी समझते हैं और सारे देशवासी समझते हैं। लेकिन अब ये चीज तो साबित हो चुकी है कि एक फेक सरकार है, ये एक रंगीली सरकार है, ये एक तोड़ मोड़ सरकार है, ये सारे चीजें अब पता चल चुके हैं। लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, अब जिस तरीके से ये सरकार ने ये इतना मालूम हो जाने के बाद अपनी तरफ से रिजाइन लिखने की जो बात जो चल रही है, इस्तीफा दे देने की या गवर्नर राज ला, सदर राज लाने की, ये हमारे पास कभी नहीं आ सकता, आप लोगों को अच्छी तरह पता है। अब इन्हों तो यही गड़बड़ी, ये धंधली तो 2024 में करने की सोच रहे थे, जो ऐन टाइम पे ये ELECTION COMMISSION के टाइम पे जो मेंबर था वो ELECTION COMMISSION का, वो अगरचे ये भांडा नहीं फोड़ते, अगरचे ये पर्दाफाश नहीं होता, ये घिनौनी चेहरा बेनकाब नहीं होता, तो ये अलग बात है कि ये अंधेरे में रहते थे, लेकिन फिर भी नहीं जीतते थे ये लोग।
क्योंकि आपके सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो मालूम है, चीफ जस्टिस सीजेआई चंद्रचूड़ साहब है, जो कि इनको एक मिनट के लिए भी पसंद नहीं करते, ना इनकी कोई बात को पसंद करते हैं, ना इनकी कोई हरकत को पसंद करते हैं, क्योंकि इनकी धंधली से, इनके धोखे से, इनके जुल्म से, इनके अत्याचार से इतनी अच्छी तरह वाकिफ़ है वो। और अल्हम्दुलिल्लाह देखते ही देखते खुशखबरी तो ये भी मिल गई कि और दो साल के लिए सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चंद्रचूड़ साहब जो चीफ जस्टिस है, जिसका रिन्यूअल हो चुका है, जिसका और दो साल का खामा लग गया। ये जैसे ही लगा इनको बड़ी तकलीफ हुई, ये सरकार को, ये फेंकू सरकार को, ये झूठी सरकार को, ये फेक सरकार को बड़ी तकलीफ हुई। और उन्होंने बोल तो कुछ भी नहीं सकते ये लोग। अब और एक बिल लेके आके क्या सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स कैंसिल करा देंगे। <coughs> अब इन्हों इतनी तकलीफ में मुब्तला है जो दूर दूर तक इनका बचने का कोई चांस नहीं है। ये इनकी धंधली, ये इनका धोखा, ये इनका अत्याचार, ये इनका जुल्म की वजह से आज इनको ये दिन देखना पड़ा, जो कि बहुत अच्छी बात है। मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, वक्त के रहते हुए इस सारी चीज़ें पता चल रहा है, अल्लाह सुब्हाना ताला इसमें मदद फरमा रहे हैं। अभी जो अपोजिशन पार्टियाँ हैं वो सुप्रीम कोर्ट जाने का तो ऐलान कर दिए, मंडे के दिन जा रहे हैं वो लोग, पूरी तैयारी करके, पूरे सबूतों के साथ, पूरे प्रूफ के साथ, गवाही के टाइम पे ये ELECTION COMMISSION के इस मेंबर ने हामी भर ली है गवाही देने के लिए। लेकिन ये ये जाके भी ये लोग अब सुप्रीम कोर्ट धुतकार भी लगाया सरकार को, तो फायदा क्या है? अगर से सरकार को गिराया भी सुप्रीम कोर्ट आर्डर आर्डर दे के वैसा तो नहीं होगा, वो एक अनहोनी हो जाएगी। फिर भी फायदा क्या है, क्योंकि वैसे जाने वाली है सरकार, इसलिए इन्होंने ये फैसला लेने में, ये चीज़ बताने में काफ़ी देर कर दी। हुजूर आते आते बहुत देर कर दी। बहरहाल कैफ, बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, कोई चोर की चोरी ज़्यादा दिन नहीं छुप सकती, कोई जालिम का जुल्म ज़्यादा दिन नहीं रह सकता, कोई खाती का जो है सो इस तरीके से बर्बाद करना देश को, देशवासियों को इस राह पे छोड़ना, इतना अत्याचार करना, इतना जुल्म करना, ये सारे चीज़ें, सारे हदें पार करना एक इन्हों ही कर सकते हैं, दूसरा और कोई नहीं कर सकता, क्योंकि ये चीज़ सिर्फ इनके पास है। तो इन्हीं की इन चीज़ों की वजह से आज देश के ये हालात में है। जबकि ये सरकार कैसा बनाई गई है मैं आपको लोगों को बता चुका हूँ, जिसके सबूत भी आ चुके हैं, जिसके सही मानों में सबूत भी आ चुके हैं और चश्मदीद गवाह भी आ चुके हैं।
और जितने वो ईवीएम मशीनों में जो गड़बड़ी करे थे ये लोग, कहाँ पे रख कर करे हैं और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग हर वो चीज़ मंजराम पे आ चुकी है। उसके बावजूद ये हमारी खोखली मीडिया, ये टट्टी मीडिया, ये गूकी मीडिया अपना मुंह नहीं खोल रही। यानी कितना बड़ा एक धोखा है देश के साथ, कितना बड़ा एक फ्रॉड है देश देश के साथ, देशवासियों के साथ। ये तो आने वाला वक्त तय करेगा। बहरहाल कैफ बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, हमारे जो अपोजिशन पार्टियां हैं वो मंडे के दिन कोर्ट को जा रहे हैं, लेकिन उनको मालूम है कि अब चार साल गुजर चुके हैं, साढ़े चार साल गुजर चुके हैं, फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा, लेकिन इनकी हाल हकीकत, इनकी हैसियत तो कोर्ट तक रहेगी। जबकि कोर्ट भी जानता है कि ये कैसा बने हैं ये लोग, ये हर तरीके से वाकिफ़ है। उसके बावजूद वेट एंड वॉच देखते हैं इंशाअल्लाह क्या होता है। बहरहाल आप लोगों को सच्चाई दिखाना, सच्चाई बताना और इनके घिनौने चेहरे बेनकाब करना, इनके पर्दे फाश करना, ये मेरा काम है जो ईमानदारी से कर रहा हूँ मैं। अब आप लोग दुआओं में याद रखिए, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।